स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली ये एपिसोड 4 है Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। टाइटल आप लोग देख सकते हैं, Urdu grammar objectives episode 4, यानी कि एपिसोड 4 में हम लोग टोटल 20 क्वेश्चन करने वाले हैं Urdu grammar का। आप सभी लोग 20 में 20 क्वेश्चन सही करने के लिए तैयार हैं कि नहीं, एक बार कमेंट बॉक्स में येस और नो लिखकर बता दें। जिन लोगों का इसके पिछले वाले एपिसोड में यानी कि एपिसोड 3 में 20 में 20 सही नहीं हो पाया, टारगेट ये रखें कि एपिसोड 4 में यानी कि आज के इस एपिसोड में 20 में 20 क्वेश्चन आप लोग सही कर पाएँ। और ध्यान रहे, ये जो क्वेश्चन आप लोग Urdu grammar का कर रहे हैं, हो सकता है कि आप प्रैक्टिस के तौर पर समझ कर कर रहे हो, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सारा Urdu grammar का क्वेश्चन मस्ट वीवीआई है 2025 के बोर्ड एग्जाम के लिए, चाहे आप क्लास टेंथ के विद्यार्थी हो चाहे आप क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी हो। ये Urdu grammar का क्वेश्चन मस्ट वीवीआई यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि इन्हीं क्वेश्चन में से आप लोगों के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिले, तो ये चीज़ को भी अपने जहन में बिठा कर ही ये सारा क्वेश्चन करना है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फटाफट वीडियो को स्टार्टिंग में ही कर दीजिए लाइक। चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि हर रोज आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आपने पहले से ही सब्सक्राइब करके रखा हुआ है देन वीडियो को शेयर करें। माशाअल्लाह आप सभी लोगों का बहुत ही अच्छा खासा सपोर्ट रहा है, प्यार रहा है। एपिसोड 1 2 3 पर बहुत अच्छे व्यूज़ गए हैं और मुझे उम्मीद है कि आज के इस वीडियो को भी आप लोग उतना ही ज़्यादा प्यार देंगे, शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके। और एक काम ज़रूर करें कि आज के इस वीडियो को अपने स्टेटस में लगा दें, ताकि आप लोग के कांटेक्ट में जितने भी लोग हैं सभी लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और पता चले कि Urdu grammar का एपिसोड चल रहा है और इस एपिसोड में जितने भी स्टूडेंट हैं वो इनरोल हो सकें, मतलब कि जितने भी स्टूडेंट हैं वो इस एपिसोड में जुड़ सकें। ये बहुत ही ख़तरनाक सीरीज़ है Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, आप लोग को तो पता ही है। और ये आप लोग सभी लोगों का प्यार और सपोर्ट ही है जो कि हमें मोटिवेशन देता है इतने ख़तरनाक सीरीज़ लाने की। अब देखिए आप लोगों का एग्ज़ाम में ज़्यादा दिन नहीं है, 4 महीने और है, अब अक्टूबर ख़त्म होने में कितना दिन है, ठीक है। तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ठीक है, जब तक आप लोग का एग्ज़ाम नहीं ख़त्म हो जाता है तब तक हम आप सभी लोग के लिए खड़े हैं। आप लोग हम हमारी तरफ से जितना हो सके हम अपनी पूरी जी जान लगा देने वाले हैं आप लोग की तैयारी में, ठीक है। अब भी कुछ दिनों में बहुत ही ख़तरनाक ख़तरनाक सीरीज चलने वाला है, लाइव क्लास स्टार्ट होने वाला है, तो बस आप लोग जुड़ जाएं पूरे मोटिवेशन के साथ। अब बहुत कुछ स्टार्ट होने वाला है ऑल सब्जेक्ट का, सिर्फ उर्दू की नहीं, ऑल सब्जेक्ट का, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। Now without any further delay let's go to start.
तो क्वेश्चंस यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं क्वेश्चन नंबर 61 से। ऑफ कोर्स जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 61 नंबर क्वेश्चन है, क्योंकि ऑलरेडी इसके पहले तीन एपिसोड में हम लोग 60 क्वेश्चन तक ऑब्जेक्टिव कंप्लीट कर चुके हैं। एपिसोड 1 में 20, एपिसोड 2 में 20 और एपिसोड 3 में 20, 20 से 60 क्वेश्चन। अब देखिए सवाल नंबर 61 है कि अमानत की ज़िद क्या होगी। थोड़ा छोटा ही मैं कर दे रही हूँ।
अमानत की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड, विपरीतार्थक शब्द। ऑप्शन ए में है इमामत, बी में है ख़यानत, सी में है दयानत और डी में इनमें से कोई नहीं। ये बहुत आसान सवाल, पहला ही सवाल आप लोगों के लिए बहुत आसान लग लग रहा होगा। अमानत की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है, जी हाँ, इकसठ का ऑप्शन नंबर बी ख़यानत। अमानत का अपोजिट वर्ड ख़यानत। Option number B is the correct answer. I hope आप लोगों ने बी लगाया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है कि अरबी हुरूफ़ तहज्जी के कुल कितने हुरूफ़ है? अरबी हुरूफ़ तहज्जी यानी कि अरबी अल्फ़ाबेट, जिस तरह इंग्लिश में ए से लेकर जेड तक क्या कहलाता है, अल्फ़ाबेट कहलाता है, उसी तरीके से अरबी में जो अलिफ बे होता है, ठीक है, तो अलिफ बे ये जो पूरा का पूरा है ना, ये हुरूफ़ तहज्जी कहलाता है, ठीक है। तो अरबी हुरूफ़ तहज्जी के कुल कितने हुरूफ़ हैं, टोटल कितने लेटर है अरबी में? ऑप्शन ए में है छब्बीस, बी में है सत्ताईस, सी में है अट्ठाईस और डी में है उनतीस। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये इसलिए मैं क्वेश्चन रखी हूँ क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा चुका है बोर्ड ने, मतलब बिहार बोर्ड में ऐसा क्वेश्चन देखने को मिला है, इसी वजह से। तो बता दें, हो सकता है कि आप लोगों के फाइनल एग्जाम में 2025 में ऐसा ही सवाल पूछ दे, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अरबी हुरूफ़ तहज्जी यानी कि अल्फ़ाबेट की जो तादाद है, यानी कि उनमें हुरूफ़ की, लेटर्स की जो संख्या है वो उनतीस है। Option number D is the correct answer, ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है कि हम लोग रोज़ स्कूल जाते हैं, जाते हैं, एक मिनट यहाँ पर है नहीं रहेगा, ऑप्शन ए में है, बी में है हूँ, सी में है हो और डी में है। मतलब आप लोगों को बताना है कि लास्ट में एक क्या रहेगा। हम लोग रोज़ स्कूल जाते और लास्ट में क्या रहना चाहिए, है कि हो कि हूँ या फिर हैं। तो हम लोग स्कूल जाते हैं, ऑब्वियसली बात है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए सिक्सटी वन, सिक्सटी टू और सिक्सटी थ्री आप लोगों के लिए आसान लगा होगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर पे, दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, बताइए। अब ये सवाल बताइए क्योंकि ये जो है ना आसान नहीं है। ऑप्शन ए में है आराम, बी में है उर्दू, सी में है आसमान और डी में है स्कूल। वैसे देखा जाए तो आसान भी है, आपको आराम करना चाहिए, यानी कि आराम जो लफ्ज़ है ये मुज़क्कर लफ्ज़ है, ये मुअन्नस नहीं है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ नहीं है, ध्यान रखें। उसके बाद से स्कूल खुल गया, ठीक है, तो स्कूल खुल गया, खुल गई नहीं, खुल गया, तो ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा क्योंकि ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। आसमान साफ़ है या फिर आसमान बहुत बड़ा है, ठीक है, तो आसमान ये लफ्ज़ भी क्या है, एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, ठीक है। बात करें बी की तो बी उर्दू ज़ुबान बहुत प्यारी है, ठीक है, तो B is the correct answer, यही है मुअन्नस लफ्ज़, ठीक है। तो I hope आप लोगों ने बी लगाया होगा। उर्दू जो है ना यही है स्त्रीलिंग लफ्ज़ यानी कि मुअन्नस लफ्ज़।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 65 है कि अहमद अंग्रेजी सीखता है, इस जुमले में सीखता है कौन सा फ़ेल है? ऑप्शन ए में है फ़ेल माजी, बी में है फ़ेल हाल, सी में है फ़ेल मुस्तकबिल और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो अहमद अंग्रेज़ी सीखता है यानी कि ये काम अभी जो है ना हाल में होता है, प्रेजेंट टाइम में ये काम होता है, यानी कि ये फ़ेल का कौन सा टाइप है? फ़ेल हाल है। ठीक है, option number B is the correct answer. बाकी जो काम पहले पास्ट टाइम में हो चुका उसको हम लोग फ़ेल माजी कहते हैं, और जो काम आने वाले समय में किया जाए यानी कि मुस्तकबिल में किया जाए उसको हम लोग फ़ेल मुस्तकबिल कहते हैं। जैसे कि अहमद अंग्रेज़ी सीखेगा, तो अगर रहता अहमद अंग्रेज़ी सीखेगा तो ये फ़ेल का कौन सा टाइप कहलाता? फ़ेल मुस्तकबिल कहलाता। ठीक है, देखिए यहाँ पर गलती से फिल्म टाइप हो गया है, फिल्म नहीं रहेगा, यहाँ पर फ़ेल रहेगा। ठीक है, और अगर यहाँ पर रहता कि अहमद अंग्रेज़ी सीखता था तो भी ये फ़ेल माजी कहलाता, फ़ेल हाल नहीं कहलाता। ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या है, अहमद अंग्रेज़ी सीखता है तो ये फ़ेल हाल है क्योंकि ये प्रेजेंट टाइम में काम हो रहा है। कदीम की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है जिद्दत, बी में है जदीदियत, सी में है जदीद और डी में है तजदीद। तो ये भी बहुत आसान सवाल है, ये मैं आप लोगों को बार बार बताई हूँ। कदीम का मतलब होता है पुराना, जदीद का मतलब होता है नया, यानी कि कदीम का अपोजिट वर्ड क्या होगा? जदीद। छियासठ का ऑप्शन नंबर सी में देखिए दिख रहा है जदीद, इसको धीरे से टिक कीजिए। ठीक है, अब ये नहीं कि कदीम का मतलब आप लोग जान गए पुराना और जदीद का मतलब नया, तो ऑप्शन में अगर आप लोग को दिखाई दे पहले ही नया, मतलब अगर क्वेश्चन पूछे कि कदीम की ज़िद क्या होगी और कदीम का मतलब होता है पुराना, और ऑप्शन ए में ही आपको दिख गया नया, तो ऐसा नहीं कि आप लोग नया ही टिक कर देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। ठीक है, कदीम का अपोजिट जदीद होता है। और अगर क्वेश्चन पूछे कि पुराना का ज़िद क्या होगा तब नया होगा, या फिर नया का ज़िद क्या होगा तो पुराना, यानी कि नया पुराना ये एक दूसरे के अपोजिट वर्ड है, और कदीम जदीद ये एक दूसरे के अपोजिट वर्ड है। ठीक है ना, कभी भी कदीम का अपोजिट वर्ड नया नहीं हो सकता है और जदीद का कभी अपोजिट वर्ड पुराना नहीं हो सकता है। ठीक है, ये याद रखना है। कदीम का जदीद होगा, जदीद का कदीम होगा, नया का पुराना होगा, पुराना का नया होगा। ठीक है, जो जिस लेवल का है उसी से कंपेयर <laughs> किया जाना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 67 देखिए कि लफ्ज़ नान का सही मानी क्या है। ऑप्शन ए में है रोटी, बी में है चावल, सी में है दाल और डी में है सब्ज़ी। तो ऑफकोर्स ये आप लोग इस सवाल का जवाब आप आसानी से बता सकते हैं। 67 का ऑप्शन नंबर ए रोटी। नान का मतलब सही मानी होता है रोटी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 68 कि अकरम डरपोक है, इस जुमले में डरपोक क्या है। ऑप्शन ए में है मौसूफ, बी में है सिफत, सी में है फ़ेल और डी में है फ़ाइल। ये भी आसान क्वेश्चन है, इस सेंटेंस में आप लोग को बताना है डरपोक क्या है।
तो यहाँ पर मौसूफ़ तो होगा नहीं, ठीक है, डायरेक्ट फ़ाइल भी नहीं होगा, फेल भी नहीं होगा, यानी कि अकरम डरपोक है। अकरम की क्वालिटी बताई जा रही है कि भाई अकरम कैसा है, तो डरपोक है। तो जिस लफ्ज़ से किसी की क्वालिटी पता चली चले उसे हम लोग क्या कहते हैं, सिफत कहते हैं। तो अकरम लफ्ज़ से हमें डरपोक यानी कि अकरम, सॉरी एक मिनट रुक जाए, डरपोक लफ्ज़ से हमें अकरम की क्वालिटी पता चली तो इसको हम क्या कहेंगे, सिफत कहेंगे। Option number B is the correct answer. डरपोक क्या है, ये एक सिफत है क्योंकि इसी से पता चल रहा है कि अकरम कैसा है, तो डरपोक है, अकरम की क्वालिटी पता चल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 है कि लोहे के चने चबाना मुहावरे का क्या मतलब है। ऑप्शन ए में है दुश्वार काम करना, बी में है आसान काम करना, सी में है आराम करना और डी में है बेकार रहना। ठीक है, तो लोहे के चने चबाना आप लोग सुने भी होंगे ये मुहावरा, और इस मुहावरे का मतलब होता है ऑफ कोर्स दुश्वार काम करना, बहुत ही कठिन काम करना, लोहे के चने के चने चबाना के बराबर है। ठीक है, 70 नंबर सवाल कि हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, इस जुमले में हम लोग कौन सा सेगा है। अब बताइए, यहाँ पर सेगा से क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन ए में है जमा मुतकल्लिम, बी में है वाहिद गायब, सी में है वाहिद हाजिर और डी में है जमा गायब। अगर आप ये सेगा वाला टॉपिक नहीं पढ़े हैं तो आप लोग ज़रूर पढ़ लें। हो सकता है कि आप नहीं पढ़े हो तो आप लोग डायरेक्ट यूट्यूब से यूट्यूब पे सर्च भी कर सकते हैं सेगा इन Urdu grammar, ठीक है, in Urdu grammar by Muskaan ma'am, ठीक है। और muskaan mam में ध्यान रहे M U S K double A ज़रूर दें, ठीक है। सेगा बाई सेगा in Urdu grammar by muskaan mam, इस तरह सर्च करेंगे तो आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगा जिसमें मैं आप लोगों को सेगा पढ़ाई हूँ। जमा मुतकल्लिम, वाहिद गायब, वाहिद हाजिर, जमा गायब, ये सब क्या होता है आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। और फिलहाल जो लोग पढ़े होंगे उनको तो आसानी से समझ में आ रहा होगा। हम लोग देखिए, हम लोग क्या है, सबसे पहले तो ये जमा है और आप जानते हैं मुतकल्लिम यानी कि जो जो बोलता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, मुतकल्लिम कहते हैं, यानी कि फर्स्ट पर्सन। और जो बोलने वाला है वो सिंगल नहीं है, वाहिद नहीं है, वो क्या है, जमा है, यानी कि जमा और उसके बाद से मुतकल्लिम, यानी कि 70 का option number A is the correct answer. देखिए इसी में है जमा और मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 71 है कि दर्ज ज़ैल में इस मारफा की निशानदेही कीजिए, ठीक है। इस मारफा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रॉपर नाउन और हिंदी में कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी भी चीज़ का ख़ास नाम क्या कहलाता है, इस मारफा कहलाता है। ऑप्शन ए में है कलम। कलम एक आम नाम है क्योंकि कलम में कोई एक ख़ास कंपनी के कलम की बात नहीं की गई है या फिर कोई एक स्पेशल कलम का नाम नहीं लिया गया है। नदी में कोई भी नदी हो सकती है, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा, नदी की पूरी जाति आ जा रही है, ये भी एक कॉमन नाम है। पहाड़ पहाड़ में भी कोई भी पहाड़ हो सकता है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। हाँ, नदी में एक ख़ास नदी का नाम ऑप्शन नंबर डी में लिया गया है, गंगा। तो ये एक नदी में एक स्पेशल नदी है गंगा नदी, एक ख़ास नाम ले लिया गया है, तो option number D is the correct answer. यही है इस्म मारफा, ठीक है, इस्म मारफा ख़ास नाम को ही कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 72 है कि दोहा में कितने मिसरे होते हैं। ऑप्शन ए में है 3, बी में है 4, सी में है 5 और डी में है 2। थ्योरी अगर आप लोग पढ़े होंगे टेंथ ट्वेल्थ क्लास का चैप्टर में पढ़ाती हूँ तो उसी में बताई हूँ बहुत बार कि ट्रिक क्या है, दो से दोहा, दो से दो, यानी कि दोहे में कितने मिसरे होते हैं तो 2 मिसरे होते हैं। 72 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, दोहे में 2 मिसरे होते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 73 है कि दर्ज ज़ैल में इसमें, एक मिनट रुके, दर्ज ज़ैल में उस लफ्ज़ की निशानदही कीजिए जिसमें नून गुन्ना है। अच्छा, उस लफ्ज़ को बताना है जिसमें क्या है, नून गुन्ना। ऑप्शन ए में है दरबान, बी में है अरमान, सी में है सामान और डी में है चांद। डायरेक्ट आप लोगों को पता चल जा रहा है कि नून गुन्ना किस में है। 73 का क्या हो जाएगा सही आंसर, आप लोग ज़रा सोच समझ कर बताएं। देखिए दरबान, हम लोग इसमें नून को जो है ना पूरी तरीके से पढ़ रहे हैं, नाक से पढ़ रहे हैं, दरबान मतलब पूरा का पूरा नून को पढ़ रहे हैं। अरमान, इसमें पूरा का पूरा नून को पढ़ दे रहे हैं। सामान, इसमें भी हम लोग पूरा का पूरा नून पढ़ रहे हैं। लेकिन चांद, इसमें जो है ना हम लोग नून को नाक से पढ़ रहे हैं, चांद, ठीक है, चांद पूरा का पूरा न नहीं पढ़ रहे हैं। सामान में हम लोग पूरा का पूरा न पढ़ रहे हैं, अरमान में न पूरा का पूरा का पढ़ रहे हैं और दरबान में न पूरा का पूरा पढ़ रहे हैं, लेकिन चांद में इस न को यानी कि नून को नाक से पढ़ा जा रहा है, तो इसी को क्या कहते हैं, नून गुन्ना। Option number D is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, 74 नंबर क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में लाहका को तलाश कीजिए, यानी कि ला से लाहका, ला से लास्ट, ये ट्रिक मैं आप लोगों को बताई हूँ, सा से सबका, सा से शुरू, ठीक है। तो जो लास्ट में जुड़े है उसे लाहका कहते हैं। तो देखिए कौन सा ऐसा लफ्ज़ है जिसमें लाहका है। ऑप्शन ए में अनपढ़, बी में है लाहासिल, सी में वज़ूखाना और डी में है गैर हाजिर। तो ध्यान दें यहाँ पर अनपढ़, ये तो पढ़ता पहले शुरू में अन जुड़ा हुआ है, यानी कि ये तो साबका है जो कि शुरू में जुड़ा है। हासिल के आगे ला जुड़ा है, यानी कि शुरू में ला जुड़ा है, ये भी साबका है, ये भी नहीं होगा। और वज़ू था और लास्ट में देखिए खाना जुड़ा हुआ है, यानी कि ये लाहका वाला लफ्ज़ है, तो option number C is the correct answer. वज़ू खाना क्या है, ये एक लाहका वाला लफ्ज़ है जिसमें लास्ट में लाहका खाना जुड़ा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 75 नंबर क्वेश्चन की अबद का हम सौत लफ्ज़ क्या होगा। ऑप्शन ए में अर्ज़, बी में है अरज़ और सी में है अबद और डी में है अरब। अबद का हम सौत लफ्ज़ यानी कि अबद के जैसा प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़ कौन सा है, तो अबद के जैसा और कौन सा लफ्ज़ प्रोनाउंस हो रहा है, तो ये वाला ऑप्शन नंबर सी, इसको भी अवधि पढ़ा जा रहा है और इसको भी अवधि पढ़ा जा रहा है, दोनों एक दूसरे के हम सौत लफ्ज़ है, यानी कि एक जैसे प्रोनाउंस हो रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया सही जवाब। अगला सवाल देखिए, दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? ठीक है, ऑप्शन ए में है अजान, बी में है आग, सी में है आवाज़ और डी में है बादल। हो सकता है कि आप लोगों को थोड़ा बहुत धुंधला दिखाई दे रहा हो, तो आप लोग एक काम करें, वीडियो की क्वालिटी बढ़ा दें, फोर एटी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे तो एकदम क्लियर दिखाई देगा। ठीक है, और यहाँ पर बता दें क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का सही आंसर क्या होगा। लफ्ज़ मुज़क्कर की पहचान करनी है, यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ की पहचान करनी है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, देखिए अजान हो रही है, अजान हो रहा है नहीं, अजान हो रही है, तो अजान जो लफ्ज़ है ना ये एक मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। आग लग गई, तो आग भी स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। हाँ तुम्हारी आवाज़ आ रही है, ठीक है, आप सभी लोगों तक मेरी आवाज़ पहुंच पा रही है, तो आवाज़ जो है ना ये भी एक स्त्रीलिंग लफ्ज़ है यानी कि मुअन्नस लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, यानी कि option number D is the correct answer. बादल आज साफ है या फिर बादल गरज रहा है, ठीक है, तो बादल गरज रही है नहीं, बादल गरज रहा है, तो बादल क्या है, मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ है। सही जवाब, सही विकल्प क्या है, सही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में अलिफ मकसूरा किस लफ्ज़ में है? ऑप्शन ए में है अदब, बी में है आग, सी में है आदम और डी में है आप। अलिफ मकसूरा कहते हैं जिस अलिफ को खींच कर ना पढ़ा जाए। आप, इसको हम लोग खींच कर पढ़ रहे हैं, यानी कि इसमें जो अलिफ है इसको हम लोग खींच कर पढ़ रहे हैं। आदम, इस अलिफ को भी हम लोग खींच कर पढ़ रहे हैं। आग, यानी कि आग में ये जो अलिफ है इसको भी हम लोग खींच कर पढ़ रहे हैं। तो ये तीनों में से कुछ नहीं होने वाला है। सही आंसर, सही ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर ए, अदब। इसमें जो अलिफ है उसको हम लोग डायरेक्ट पढ़ दे रहे हैं, ज़्यादा खींच तान कर नहीं पढ़ रहे हैं, अदब डायरेक्ट पढ़ दे रहे हैं अलिफ को, अदब, ठीक है। बाकी ये तीन ऑप्शन में अलिफ को खींच कर पढ़ा जा रहा है, तो अलिफ मकसूरा उसी को कहते हैं जिसको खींच कर ना पढ़ा जाए। तो option number A is the correct answer, अदब। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है कि सीने पर सांप लोटना मुहावरे का क्या मतलब है? ऑप्शन ए में है सांप पालना, बी में है सांप से खेलना और डी में है हसद करना, और सॉरी डी में बोल दी। ऑप्शन ए में है सांप पालना, बी में है सांप से खेलना, सी में है हसद करना और डी में है गुरूर करना। तो सेवेंटी एट का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। ये भी इम्पॉर्टेंट मुहावरा है, इसी वजह से ये मुहावरा मैं डाल दी हूँ, सीने पर सांप लोटना। और आप लोगों को पता है एक ऐसा मुहावरा मैं कराई थी ना जो डायरेक्ट, जैसे कि यहाँ पर मैं आप लोगों को ये मुहावरा दे दी हूँ सीने पर सांप लोटना, इसी तरीके से मैं पिछले बैच में स्टूडेंट को करा रही थी, इम्पॉर्टेंट urdu grammar करा रही थी, और उसी में एक जो है ना अपने अनुभव के हिसाब से एक मुहावरा डाली थी, और आप लोगों को यकीन नहीं होगा डायरेक्ट वही मुहावरा एकदम सेम टू सेम डिट्टो जो है ना फाइनल एग्ज़ाम में पूछा था इस बार के दो हज़ार चौबीस के एग्ज़ाम में, ठीक है। सभी के सभी स्टूडेंट यहाँ तक कि जो है ना, आ, जितने भी स्टूडेंट थे वो कमेंट करके बोल रहे थे कि क्या मैम, मतलब वाकई में आपका क्या तजुर्बा है, मतलब क्या गेस है, इतना ख़तरनाक गेस कोई कर सकता है। आप जो मुहावरा कराई थी डायरेक्ट वही मुहावरा फाइनल एग्ज़ाम में पूछा है। तो ये चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है। तो <laughs> सोचिए कि मुहावरे में भी कितना जो जो इम्पोर्टेंट मुहावरा होता है वो मुहावरा आप लोग को करा दिया जाता है। तो इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि ये जो क्वेश्चन कराया जा रहा है ना, इसको आप लोग हल्के में ना लें। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसको नज़रअंदाज ना करें, हर एक क्वेश्चन को ध्यान में, माइंड में फिट करते हुए चले। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 79 है कि इल्म की कितनी किस्में हैं। ऑप्शन ए में है दो, बी में है तीन, सी में है चार और डी में है पाँच। सॉरी, इल्म में पढ़ दी, अलम पढ़ जाएगा, यानी कि इसमें अलम की कितनी किस्में हैं, अलम की कितनी किस्में हैं इसमें अलम की। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इसमें अलम की पांच किस्में हैं, जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ। अगर इसको भी, इस टॉपिक को भी नहीं पढ़े हैं तो डायरेक्ट इस टॉपिक को लिखकर सर्च भी कर सकते हैं, इसमें अलम, इसमें अलम और बाई muskaan mam, ठीक है। तो आप लोग को वीडियो मिल जाएगा इसमें अलम बाई muskaan mam, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ना, बहुत सारे स्टूडेंट जिनको वीडियो ढूंढने पर मिलता नहीं है, इसी वजह से मैं डायरेक्ट बोल दे रही हूँ, जो भी टॉपिक है आप लोग सर्च करके लास्ट में बाई muskaan mam ज़रूर लगा दें और फिर सर्च करें, आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगा। और फिर नहीं मिलता है तब आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हमें नहीं मिल रहा है, तब हम लोग जो है ना आपकी हेल्प करेंगे। बाकी अगर आप लोग जो भी सर्च करना चाहते हैं यूट्यूब पर, वो टॉपिक डायरेक्ट लिख दीजिए और लास्ट में बाई muskaan mam लगा देंगे तो वो ज़रूर आएगा, वीडियो आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 80 यानी कि लास्ट क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच चुके हैं। 80 नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में साबका की निशानदेही कीजिए। ऑप्शन ए में है ईदगाह, बी में है बाकायदा, सी में है कब्रिस्तान और डी में है गुस्ल खाना। साबका यानी कि जो शुरू में जुड़ जाए, ईदगाह लास्ट में गाह जुड़ा हुआ है यानी कि ये तो लाहका वाला लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं, ठीक है, ये नहीं होगा। बाकायदा, कायदा के आगे बा लगा हुआ है यानी कि यही है, कायदा के शुरू में क्या लगा हुआ है, बा जुड़ा हुआ है, बा लगा हुआ है, यानी कि यही है साबका वाला लफ्ज़। Option number B is the correct answer, क्योंकि शुरू में जुड़ा है बा।
फाइनली Urdu grammar objectives का ये एपिसोड 4 था। I hope आप लोगों ने आज के इस एपिसोड में 20 में 20 सही किया होगा। आप लोगों का 20 में जितना भी सही हुआ है कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दें, और बाकी अगर आपका 20 में 20 सही नहीं हुआ है तो नेक्स्ट टारगेट रखें कि एपिसोड 5 में आप लोग 20 में 20 ज़रूर सही कीजिएगा, ठीक है। जो कुछ भी आज के इस वीडियो में आप लोग को समझाया गया, अगर समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है देन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ ले, हो सकेगा तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इस कन्फ्यूजन को क्लियर कर दूँ। और बाकी चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। फिर हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।